परिमेय है, एक समांतर चतुर्भुज में सम्मुख कोण बराबर होते हैं। यहाँ पे एक समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी दिया गया है। हमें सिद्ध करना है कि इसके सम्मुख कोण बराबर होते हैं। कोण ए बराबर है कोण सी के, कोण बी बराबर है कोण डी के। यही हमें सिद्ध करना है। तो चलिएगा हम कैसे सिद्ध करेंगे। आइए सबसे पहले जो दिया गया उसे लिखते हैं। दिया है दिया है समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी, समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी। हमें क्या सिद्ध करना है? सिद्ध करना है, सिद्ध करना है कोण ए बराबर है कोण सी और कोण बी बराबर है कोण डी। यही हमें सिद्ध करना है कि सम्मुख कोण बराबर होते हैं। उपपत्ति, उपपत्ति। अब चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे आपको कुछ समझा देते हैं। जैसे दो समांतर रेखाएँ हैं और उन्हें कोई तिर्यक रेखा प्रतिच्छेद करती है, तो इन समांतर रेखाओं के अंतः क्षेत्र में इस तिर्यक रेखा के एक ही तरफ ये कोण और ये कोण बन रहे हैं। उसी तरह से दूसरी तरफ ये वाला कोण और ये वाला कोण बन रहा है। तो जब दो रेखाएँ समांतर होती हैं और उन्हें कोई तिर्यक रेखा काटती है तो तिर्यक रेखा के एक ही तरफ बने अंतः कोणों का योग 180 अंश होता है। यानी इस कोण को और इस कोण को जोड़ेंगे तो इनका योग कितना होगा? 180 अंश। उसी प्रकार इन दोनों कोणों को जोड़ेंगे तो इनका योग भी 180 अंश होगा। यानी तिर्यक रेखा के एक ही ओर के अंतः कोणों का योग 180 अंश होता है। कब होगा? जब ये दोनों रेखाएँ समांतर होंगी तब। इसी से हम सिद्ध करेंगे। देखिएगा यहाँ पे एडी और बीसी समांतर हैं, तो एडी और बीसी समांतर हैं तो ये वाली रेखा क्या है? तिर्यक रेखा है। तो इस तरह से हम कोण ए प्लस कोण बी बराबर 180 अंश लिख सकते हैं। एडी समांतर बीसी कैसे दिया गया है? दिया है, कह दिया था कि यह एक समांतर चतुर्भुज है, तो समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएँ समांतर होती हैं। और जब एडी समांतर बीसी है तो यहाँ पे देखिए ये क्या है? ए बी तिर्यक रेखा है, एक ही ओर के अंतःकोण है, इसलिए कोण ए प्लस कोण बी बराबर होगा 180 अंश। इसको हम समीकरण एक मान लेते हैं। अब उसी प्रकार देखिए, ये वाली रेखा इसके समांतर है, ए बी समांतर है डी सी, सम्मुख भुजाएँ समांतर होती हैं। तो जब ए बी समांतर है डी सी के, ये वाली क्या है? ये तिर्यक रेखा है, ये और ये समांतर हैं, ये क्या है? तिर्यक रेखा है। तो कोण बी प्लस कोण सी इनका योग करेंगे तो 180 अंश आएगा। इसलिए कोण बी प्लस कोण सी बराबर आएगा 180 अंश। तो इसको समीकरण दो मान लेते हैं। अब समीकरण एक एवं दो से, समीकरण एक एवं दो से देखिएगा, इस समीकरण में दोनों में देखिए दायां जो पक्ष है वो 180 अंश है। तो दायां पक्ष जो है, अगर जैसे यहाँ पे देखिए यक्स बराबर 10 और y बराबर भी 10, तो दायां पक्ष दोनों में बराबर है, तो इसका मतलब यक्स बराबर हम y लिख सकते हैं। तो ऐसे यहाँ पे क्या हो जाएगा, कोण ए प्लस कोण बी बराबर हम लिख सकते हैं कोण बी प्लस कोण सी। दोनों के दाएँ पक्ष बराबर थे, इसलिए दोनों के बाएँ बाएँ पक्ष बराबर हो जाएँगे। अब यहाँ पे देखिए कोण बी से ये कोण बी कट गया, तो कोण ए बराबर आ गया आपका कोण सी। तो एक चीज आपका सिद्ध हो गया, देखिए कोण ए बराबर कोण सी। तो इसी प्रकार से आप दूसरा भी सिद्ध कर सकते हैं। चलिए हम आपको सिद्ध करके दिखा देते हैं। चलिएगा, ए बी और डी सी समांतर है, ए बी समांतर है डी सी, ये दिया गया है। समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएँ समांतर होती हैं। ए बी समांतर है डी सी और ये जो है ए डी, ये क्या है? यह एक तिर्यक रेखा है। तो ये वाला कोण और ये वाला कोण का जब योग करेंगे तो 180 अंश आएगा। कोण ए प्लस कोण डी बराबर 180 अंश। इसको चलिए हम समीकरण तीन मान लेते हैं। समीकरण एक, समीकरण दो, समीकरण तीन ये कैसे आए हैं? ये सभी तिर्यक रेखा के एक ही ओर के अंतःकोण हैं। यहाँ पे हम लिख दें तिर्यक रेखा के, तिर्यक रेखा के एक ही ओर, एक ही ओर के अंतःकोण।
समीकरण एक, दो एवं तीन। कारण में आप यही लिख देंगे, इसके सामने भी लिख सकते हैं, इसके सामने भी और इसके सामने भी। अब चलिए यहाँ पे कोण ए प्लस कोण डी बराबर 180 अंश आया। अब आप तुलना कर दीजिए समीकरण एक से। समीकरण एक एवं तीन से। अब समीकरण एक और तीन में देखिए, दायां पक्ष दोनों का बराबर है तो बायां पक्ष भी बराबर हो जाएगा। कोण ए प्लस कोण बी, समीकरण एक का बायां पक्ष क्या था, कोण ए प्लस कोण बी, और बराबर इसका जो है बायां पक्ष है कोण ए प्लस कोण डी। अब देखिएगा कोण ए और कोण ए कट गया तो क्या आ गया, कोण बी बराबर कोण डी। तो चलिए हम यहाँ पे लिख देते हैं कोण बी बराबर आ गया कोण डी। तो देखिएगा सिद्ध हो गया, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, कि किसी समांतर चतुर्भुज का जो सम्मुख कोण होता है वो बराबर होता है।